विकास इतना है जो अभी डाँड़ भर पानी है सबको घर में अंगना में आज अब अब आया है। अभी
कहाँ से पानी कहाँ से आया कैसे आया?
छप्पर पर से आया है।
पानी कहाँ से आया सरकार एको बार आया है देखने के लिए?
हाँ। एक बार घूर के देखने के लिए आया है।
एको बार आया है सरकार के हमरा जनता कैसे है नहीं है?
अभी भी जाके देखिए सगरे पानी घर घर है। अभी उसको नज़र खुला है।
एको गो किसान को देखे हैं किस अथी डूब गया है सबके मकई बुड़ गया है सोयाबीन बुड़ गया है धान चल गया है भस गया है एको गो आया है सरकार देखने के लिए?
अभी अब अभी
कोई नहीं है।
आ, अभी उपस्थित हैं हम कौनिया गांव में वार्ड नंबर एक में और ये सरकारी दुकान है किराने का दुकान है मतलब राशन का। और हमारे डीलर जी हैं क्या नाम बताए थे? अशोक कुमार। गोपाल यादव जी के दुकान पे हैं यहाँ की व्यवस्था जानते हैं और जनता से जुड़ते हैं क्या दिक्कत है और आगामी चुनाव पे भी चर्चा करते हैं जो क्या है नहीं है किसको कीजिएगा। क्या नाम है आपका चाची?
लड़बनि देवी।
राशन कार्ड आपके नाम पे है?
हाँ।
राशन मिलता है बढ़िया से?
हाँ मिलै छै बढ़िआँ।
एक आदमी पे कितना मिलता है राशन?
पाँच किलो।
पाँच किलो। आपके आपके कार्ड में क्या आदमी है?
पाँच किलो। दुइए आदमी।
दो आदमी है।
हाँ।
कितना मिलता है आपको?
बीस किलो।
बीस किलो मिलता है।
हाँ।
क्या क्या मिलता है बीस किलो में?
बोट एक किलो आ गहूम चावल।
मतलब बीस किलो में ही बूट मिलता है कि बूट अलग से मिलता है?
अलग से मिलता है।
क्या आदमी है आपके कार्ड में?
हमे दुइए जीव छियनि।
कितना रुपया देते हैं दो जीप के राशन में?
छब्बीस गो।
छब्बीस रुपया देते हैं ना? ज़्यादा भी नहीं देना है। हमारे नीतीश जी के शासनकाल में कितना विकास हुआ और आपके क्षेत्र में क्या विकास हुआ?
हमारे क्षेत्र में कोई विकास नहीं हुआ। हमारे यहाँ तो मास्टर आता है बकरी चरा के जैसे बकरी चराता है ना उसी तरह बच्चे के चरा के या चल जाता है घर। नया तेजस्वी यादव के सपोर्ट में जाएंगे।
आप किसको चचा वोट दीजिएगा?
जिनको ये देगा वही इसी को न देंगे।
विकास इतना है जो अभी डाँड़ भर पानी है सबको घर में अंगना में आज अब अब आया है। अभी
कहाँ से पानी कहाँ से आया कैसे आया?
छप्पर पर से आया है।
पानी कहाँ से आया सरकार एको बार आया है देखने के लिए?
हाँ। एक बार घूर के देखने के लिए आया है।
एको बार आया है सरकार के हमरा जनता कैसे है नहीं है?
अभी भी जाके देखिए सगरे पानी घर घर है। अभी उसको नज़र खुला है।
एको गो किसान को देखे हैं किस अथी डूब गया है सबके मकई बुड़ गया है सोयाबीन बुड़ गया है धान चल गया है भस गया है एको गो आया है सरकार देखने के लिए?
अभी अब अभी
कोई नहीं है।
अभी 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 वो अपना पेट का ज़रूरी में घूम रहा है।
पेट के जरूरी में हम स्वतंत्र मीडिया हैं हमारा ना किसी का सपोर्ट है ना किसी का।
जो राशन कार्ड जो सबका काट करके रख दिया है
आप आप तो जनता के बात वहाँ तक पहुँचा सकते हैं ना।
कितना हम लोग को दोनों प्राणी को नहीं मिल रहा है।
अभी तक राशन नहीं मिल रहा है आपको, क्या दिक्कत हुआ है आपको राशन कार्ड में?
और राशन कार्ड काट कर रख दिया है, पहले मिलता था,
पहले मिलता था, फिर राशन कार्ड से नाम काट के हटा दिया है।
हटा दिया है,
अभी फिर अभी कैसे होता है?
अभी कुछ नहीं मिलता, कुछ नहीं मिलता।
कुछ नहीं मिलता है। ठीक है, तो इस बार आप वोट किसको दीजिएगा और क्यों दीजिएगा?
वोट तो अपना मन है, जिसको देना होगा देगा।
यही है ना, पंद्रह साल से आप देख रहे हैं, पंद्रह साल से हमारे नीतीश जी सरकार में हैं, मुख्यमंत्री हैं, तो हम आपके क्षेत्र में, जिले में, सूबे में घूम के दुकान दौरी चेक कर रहे हैं, जो काम ढंग से चल रहा है कि नहीं, विकास कितना हो रहा है कि नहीं।
काम तो यही चल रहा है जो गरीब आदमी के राशन कार्ड काट करके रख दिया, सब बौख रहा है। एक एक दो दो हजार रुपया खर्च कर दिया है, अभी तक कार्ड नहीं मिला।
तो आप पानी पानी जो है, ये पानी वाला कितना समस्या है?
पानी वाला तो सबको घर में घुसा है पानी,
तो ये पानी बरसात वाला है या बाढ़ वाला है?
बाढ़ वाला है,
वाला छियै बरसात वाला सर कहाँ से अयलै? डी एम साहेबके दरखास्त दए के एलियन अभी तक कोई खबर नहि।
अभी तक कोई नेताजी नहीं आए हैं प्रचार में।
नहीं अभी नहीं एलखिन हन।
कोई नहीं।
हाँ।
सौंसे गाँव अथी दहाइ गेलै आँय धीरे धीरे पानि एलै कहै छै कि वर्षा वाला पानि छिकै वर्षा वाला पानी छिकै से कहै छै। हँ।
खोल कर सुलेश गेट खोल के पानी छोड़ दिया गया है नदी में से। उसके बाद जो है से पानी धीरे धीरे भर दिया है यहाँ।
मतलब
अगर बहुत
कहता है कि आज बाँध टूट गया बाढ़ के है बाढ़ नहीं है पुल के छेक दिया भमरा के छेक दिया वही देखे पानी आया है घर डूब गया है दरखास्त बना के दैया क्षतिपूर्ति के अभी तक कोई खबर नहीं।
कोई मतलब सरकारी प्रतिक्रिया नहीं है। बोलने बोलने गए तो क्या मिला वहाँ से?
क्या चीज़ का?
तो ये जो इतना पानी से परेशान है जनता, तो आप लोग लिख के कहीं दिए होंगे ना, आवेदन पत्र दिए, इस पे क्या बोला गया, उधर से क्या आश्वासन मिला?
कोई सुनवाई नहीं हुआ, वो तो कुछ नहीं सुनवाई हुआ।
पर बोला गया कि से बाँध टूटा नहीं है तो दहाड़ कहाँ से आ गया?
हाँ, तो इतना परेशान है जनता, तो अभी जो आप, आपके नेताजी आपके इलाका में वोट मांगने आएँगे तो आपका क्या मुद्दा रहेगा, क्या डिमांड रहेगा उनसे?
मुद्दा रहेगा यही कि लाया उबक का चुनेंगे, चुन लिए हम लोग तेजस्वी को।
अच्छा, तेजस्वी जी को आप चुन रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, हम वो बहुत बढ़िया है, वो उसमें हम कुछ नहीं बोलेंगे। तो हम बोलेंगे जो आपके जो लोकल लीडर आएँगे अभी वोट मांगने के लिए, तीन तारीख को चुनाव है आपके इधर, तो जो नेताजी आएँगे तो उनके सामने आपका क्या डिमांड रहेगा, जो आपके क्षेत्र के लिए का कौन कौन सा काम पड़ा हुआ है अभी?
हमारे क्षेत्र का तो सब काम पड़ले है। एगो तरक्की में तरक्की ये रोड बना है, उसके बाद और कहीं कुछ नहीं हुआ हमारे क्षेत्र में। नहीं स्कूल है, नहीं और कुछ है, कहीं कोई अफसर लोग यहाँ चेक करने के लिए, देखने सुनने के लिए भी नहीं करता है।
तो इनसे मिलते हैं, गोपाल जी से मिलते हैं, ये एक दुकान के मालिक भी हैं और इनसे हम राय लेते हैं। क्या लगता है सर जो आपके सूबे में कितना विकास हुआ है?
सूबे में विकास के नाम अभी पूरे पिछड़ा है। शिक्षा के मामले में अभी तक सही से विकास नहीं हुआ। हमारे स्कूल में ये आठवां तक का स्कूल है, माध्यमिक विद्यालय है, लेकिन वहाँ तक पढ़ाई के लिए एक भी देखिए जाके विद्यार्थी सही से नहीं पढ़ने जा रहा है उसमें।
अभी तो कोरोना काल है तो उसको लेके थोड़ा दिक्कत है।
नहीं नहीं नहीं, पहले भी यही स्थिति है कि उसमें माध्यमिक विद्यालय है, लेकिन उस ढंग से उसमें पढ़ाई नहीं हो रहा है। स्कूल का कोई विकास नहीं, स्कूल का जाके देख लिया जाए।
हाँ।
स्कूल में पानी छै कहाँ में पढ़तै बच्चा?
मतलब तो पानी उसमें लग जाता है स्कूल में।
चलियौ देखियौ भरि
पानी हम पूरा, पानी हम पूरा देखते आए हैं, पूरा वीडियो। हम क्षेत्र के विकास के बारे में जान रहे हैं, जो स्कूल है, हॉस्पिटल है, रास्ता है, पानी है, बिजली है, क्या है?
हॉस्पिटल कहाँ हॉस्पिटल
हाँ,
एरिया में नहीं है हॉस्पिटल, कोनो व्यवस्था नहीं है।
आप किसको वोट कीजिएगा इस बार?
हमको हमरा जो जिसको मन होगा उसको करेंगे।
मतलब काम देख रहे हैं ना, पंद्रह साल से देख रहे हैं, तो कौन का अच्छा का लगता है?
देख ले, समय आएगा बताएंगे ना, अभी कैसे बताएंगे। चलिए ना पहले इसको।
ठीक है सर, आपसे आखिरी सवाल, आपका सपोर्ट किसको रहेगा और क्यों रहेगा?
सर इसके बारे में हम लोग पूरे गांव से राय विचार लेने के बाद सब एक युवा जितना है सब एक बार सपोर्ट करेंगे सर।
मतलब सब अपने में बैठा के, इनके कहने का मतलब है जो हम कैंडिडेट जात पात वाइज नहीं जाएंगे, जो भी उम्मीदवार यहाँ पे आएंगे इनके कष्ट को समझेंगे। हाँ,
आ कहै छौ कोरोना धरि
क्या हुआ, क्या दिक्कत है आपको,
हैं? कोरोना कहै छियै धरि लेलकै हे, सब अरबा चाउर खाइके सब खल्ला खोखी होइ छै।
क्या दिक्कत खाना में?
अरबा चाउर सर भेजै
हाँ,
उसना चावल आना चाहिए, अरबा आता है यही ले।
छथिन, उसना चाउर सगरो पानी छै सर।
आ कहै छियै करोना धरि लेलकै है।
अगर जे कोरोना धए लेतै तब की होतै? एनाहिते कहै छै कोरोना धए लिया।
ये
आ ई चरो
ये चावल के बारे में बोल रहे हैं, जो अरवा चावल कोटा में आता है, सभी उसना खाते हैं, तो उसना क्यों नहीं आता है? आता है, सरकारी कोटा से आता है तो हर एक बार बदल बदल के आए, मिला जुला के आए। इनका कहने का मतलब सरकार से ये अपील है इनकी। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।
कोने पर है?
इधर आ जाइए।
तनी आगाँ बढ़ के
तो ये है हमारे बिहार के विकास की स्थिति। हमारी चुनावी यात्रा गांव-गांव, पंचायत पंचायत घूम रही है और पता कर रही है जो किस क्षेत्र में कितना विकास हुआ है। हम आपको दिखाएंगे जो यहाँ पे शिलान्यास का एक बोर्ड है, इस बोर्ड को हम पढ़ के बताते हैं। ये बिहार सरकार श्री नीतीश कुमार जी माननीय मुख्यमंत्री बिहार के कर कमलों द्वारा वाला बोर्ड लगा हुआ है। ये इसी रोड का है बोर्ड। यहाँ की जनता जो है, यहाँ की जनता हमारे वहाँ से लेने
हाँ, वहाँ से लेकर हुआ साइकिल
यहाँ से हमारी जनता जुड़ी हुई है और देखते हैं क्षेत्र में कितना विकास हुआ है। चाचा कब से ही रोड ऐसा है?
ये सब ढेर दिन से हमार बीत गया उम्र।
इनका ज़िंदगी उम्र बीत गया।
तो यहाँ पे नेताजी जब आते हैं चुनाव मांगने के लिए, वोट मांगने के लिए चुनाव में, हाँ,
नहीं चले गई डगरिए रही की।
सबको बोलते हैं बोलते हैं
उसमें क्या दिक्कत हुआ है आपको?
हाँ
हाँ तो वह बात कही ना।
उसमें क्या दिक्कत है? नेताजी को नहीं बताते हैं, नहीं कर तो क्या बोलते हैं देख के?
बताते हैं सब देख के जाता है। बोलता है जो बनेगा।
हाँ हाँ करता है खाली हाँ हाँ।
तो ये जो ये कब लगा है ये?
ये अब ये लगा है।
यही लगा पंद्रह दिन होता है पंद्रह दिन होता है।
क्या रोज बोले?
जब सड़क बनी नहीं, चाहे इस पे कोई मरम्मत कार्य हुआ नहीं, तो ये क्यों लगा हुआ है यहाँ?
चकमा है चकमा।
लगाया है वही लोग लगाया है।
हाँ?
ये चकमा दिखाया है इलेक्शन को।
हाँ, तो इस बार चुनाव में आप कैसा चकमा दिखाइएगा?
चकमा झाड़ झाड़ू से होगा। हाँ।
ठीक है, तैयार रहिए, आपके क्षेत्र में नेताजी आएंगे, उनसे सवाल जवाब करेंगे।
हाँ
ठीक है, और कोई दिक्कत है?
हाँ और क्या दिक्कत है?
और तनी स्कूल के दशा
दिक्कत तो दिक्कत दिक्कत।
हम देख लिए, सब जगह के स्कूल देख लिए।
देख लीजिए।
नहीं देख लीजिए स्कूल का सीन ले लीजिए।
और हाँ, सब हम मौजूद हैं कौनिया में, जो कि अलौली विधानसभा क्षेत्र में ही पड़ती है, और यहाँ की कौनिया गांव में उपस्थित हैं और बहुत सारी जनता हमारे साथ यहाँ पे जुड़ी हुई है। तो हम सबसे बारी बारी से मिलेंगे और सबसे राय लेंगे और पूछेंगे जो इनके सूबे में कितना विकास हुआ है और किस क्षेत्र में विकास हुआ है, और किस इस बार जो है, इस बार किसको वोट करेंगे और क्यों करेंगे। हमारी चुनावी यात्रा कौनिया में है अभी और हमारे साथ हैं बाबा, क्या नाम है बाबा आपका?
गरबू दास।
गरबू दास जी हमारे साथ जुड़े हुए। हम आपसे चर्चा करने आए हैं जो दलित महादलित पे सभी चुनाव लड़ते हैं, बोलते हैं जो हम दलित के नेता हैं, महादलित के नेता हैं, तो कितना विकास हुआ है आपके क्षेत्र में बताइए।
हम्म, की बताइए
क्या विकास हुआ है, कैसन स्कूल का व्यवस्था है, कि सरकारी क्या क्या फायदा आपको मिलता है, नहीं मिलता है?
हाँ कुछो नहीं है फायदा इसमें और क्या
कुछ फायदा नहीं है। वोट है ना अभी तीन
है और कुछ है। बसै के उपाय नहीं है जमीन रहने के दौड़ नहीं है कहीं पर।
विधायक जी जो आते हैं वोट मांगने के लिए, तखनी क्या बोलते हैं आप लोग? अच्छा, क्या बोल के जाते हैं विधायक जी?
कहाँ करै छै पूर्ति।
हम्म? आइए इनसे जुड़ते हैं। क्या नाम है आपका?
पूरन कुमार सदा।
घूरन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। क्या हुआ, क्या दिक्कत है आपको, ये हमको बताइए।
दिक्कत है यही कि हमारे रहने की व्यवस्था नहीं है, कहीं और चीज़ की व्यवस्था नहीं है, नए नए बच्चे पढ़ने को कोई व्यवस्था है यहाँ पर? कहीं देखते हैं आप, घूमे हैं, वहाँ से आए हैं, स्कूल है किधर?
मतलब कोई स्कूल नहीं है कोनिया में,
स्कूल हम हमारे यहाँ कोई स्कूल नहीं है।
मतलब पढ़ाई लिखाई
तो, तो पते नहीं लगता वो स्कूल का कोई एड्रेस, उसका
तो कितना विकास हुआ है? नेताजी बोलते हैं, चाहे मुख्यमंत्री जी बोलते हैं, नीतीश कुमार जी, जो हमने गरीब के लिए ये किया, इतना बड़ा योगदान दिया, इतना विकास किया, क्या मिला आपको, क्या विकास हुआ?
कुछ विकास हम सब नहीं देखते हैं हमारे यहाँ है। बस आते हैं कहता है बस। अबरी के बार हमको जितने दो ना आपको हम
तो बार वोट गिराइएगा कि नहीं गिराइएगा?
वोट गिराएँगे वही आदमी जो करेगा उसी जो करने वाला होगा उसी को नहीं देंगे।
तो कौन लगता है आपको जो करने वाला है, किसके बारे में आप?
अभी तो हमको सबको कोई संभावना नहीं है कौन है हमको पता लगेगा तभी न पता लगेगा किसका वोट कितना है कौन कैसा है।
कैंडिडेट में एगो जो है जाप से बोधन सदा जी हैं, जदयू से साधना सदा हैं, जदयू नीतीश जी के पार्टी से, और उसके बाद आपको जो है राजद से राम वृक्ष सदा हैं। तो किनको जाइए? लालू जी के टीम के राम वृक्ष सदा हैं, ये हैं, और को लोजपा के कैंडिडेट रामचंद्र सदा जी हैं, जो शायद हाँ उनको नहीं मिला।
रामचंद्र को तो कैंटीन सुने हैं।
तो किसको वोट दीजिएगा आप, कौन नेता? नीत
अब इसमें हम अभी थोड़े हम बता सकते हैं।
नीतीश के राज में, नीतीश के राज में फायदा हुआ कि नुकसान हुआ?
अब फ़ायदा जो भी जहाँ फ़ायदा किया कह कहीं नुकसान ही हुआ तो तो बात जो जितना काम किया बेचारे तो वो भी तो करबे किया है। मगर हमारे गाँव में देख लीजिए।
ठीक है, आप ही नहीं बताइएगा वोट। आइए हमारे साथ जुड़ रहे हैं, क्या नाम है सर आपका?
विनोद प्रधान।
हाँ, विनोद पोदार जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सर, हम आपसे जानना चाहेंगे जो पंद्रह साल में आपके क्षेत्र में कितना विकास हुआ और किस क्षेत्र में हुआ?
विकास हुआ नीतीश जी किए थे, लेकिन यही किए थे गरीब का कुछ फलदान दिए थे। यहाँ व्यवस्था में बहुत कमी है देला को बाद भी।
मतलब कहाँ कमी लगती है आपको?
है स्कूल नहीं है, गरीब लोग का घर बनाने का जगह नहीं है, रहने का स्थान नहीं है। हरिजन क्षेत्र है ये, हरिजन क्षेत्र में अभी मान के चलिए कि घर पे घर बना कर रह रहा है, रोड पर रह रहा है, हैं? रोड पर चल कर देखिए घर बनाकर बकरी गाय सब रह रहा है।
तो सरकार बोलती है, नेताजी बोलते हैं, जो भी पद पे रहे हैं, चाहे जो हमने बहुत विकास किया, हर एक घर में, हर एक गली में रोड बनाया, हर एक जगह नल जल लगाया, तो क्या है ये सब का सुविधा कैसा मिल रहा है आपको?
सुविधा तो मिल रहा है कि जल तो लगाए हैं, जल चालू नहीं हुए हैं,
मतलब खाली अति पाइप लग गया है, पानी गिरता नहीं है।
पानी नहीं गिरता है। उसके बाद बोला बिजली बिल जो है डेढ़ सौ रुपया घर पीछा महीना लगेगा, अभी बिजली बिल आ रहा है हज़ार रुपया महीना, बारह सौ महीना आ रहा है,
एक आदमी का हजार बारह सौ का बिजली बिल।
घर का आ रहा है।
अच्छा, एक आदमी का तो कहाँ जाए गरीब जनता, कहने का मतलब यह है।
यही है।
तो इस बार जो है आप किनके साथ जाएंगे और क्यों जाएंगे?
और जाएंगे किसके साथ? जाएंगे तो नीतीश जी को साथ,
मतलब मजबूरी में उन्हीं को चुनाव।
उन्हीं को चुनेंगे।
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप कुछ बोल रहे थे चाचा, क्या नाम है आपका?
मकेश्वर सदा।
क्या बोल रहे थे आप अभी?
हमरा तऽ पहिलिए कहलहुँ कि रहैके जगह नहि छै।
हँ रोड पर बसल छियै। आओर की तीन डिसमिलके जमीन कहिके गेला से हमरा आरके नहि मिललै है अभी धरि।
कौन कह के गए थे तीन डिसमिल जमीन के बारे में?
नहि नहि नीतीशके किए कहबै? मुखिया
कौन तीन डिसमिल जमीन देने का वादा किए थे आपसे, तो वो कौन थे? विधायक जी किए थे कि नीतीश जी बोले थे, कौन बोले थे?
नहि नहि झूठोके ककरो कहिके
तो अच्छा, इस बार वोट गिराइएगा कि नहीं?
हाँ गिराएंगे जरूर।
किसको वोट दीजिएगा अपना?
ओ जखन मानि लियौ कि नेताजी अयथिन ने सभे तऽ ओ मानि लियौ कि अपने ने पता लागि जेतै कि कने के जा रहल छै।
नेता को देख के वोट कीजिएगा, जात को वोट देख के वोट कीजिएगा, तो फिर विकास कैसे होगा? विकास का हमको बताइए जो कैसे होगा।
विकासके मानि लियौ कि ओ अयतै तकर बादे ने।
मतलब खोलिएगा नहीं जो किसको वोट देंगे ना, मतलब ये है। ठीक है। झोपड़ी
हाँ एक कट्ठा ज़मीन चाहिए बासै लए बाँस के चाही।
मतलब अपना जमीन नहीं है आपको?
है, चलिए हमको घर देखने के लिए अंगना भी नहीं है।
हाँ। तो ये इंदिरा आवास वाला जो घर उर मिलता है तो किसको मिलता है? आप लोग को नहीं मिला है?
एक का मिला है तो वो बना के आधा पर है एक घर के जगह है खाली घरे भर।
क्या गो धिया पुता है आपका?
हमको पाँच गो लड़का है
पांच गो लड़का में क्या गो इंदिरा आवास मिला है?
दो गो को मिला है।
दो गो को मिला है, तो और बाकी सबको मिलेगा?
हाँ। तो जब ज़मीन रहेगा तब तो घर बनाएगा।
जमीनें नहीं है, क्या मांगते हैं आप सरकार से?
ज़मीनें नहीं है। हम तो सरकार से ज़मीन मांगते हैं।
तब वोट केकरा दीजिएगा?
जो देगा उसके देगा।
मतलब जो आपको जमीन देगा आप उसको वोट देंगे।
हाँ उसी का देगा वोट।
ठीक है। का क्या दिक्कत है आपको?
रमाकांत सदा।
कितना?
दिक्कत प्रथम नंबर हमको सबके जे एक धूर जमीन हमको बबे पर बबे से नहीं है। हैं। इसके बाद में जीतन मांझी बोला जो पाँच डिसमिल जमीन, नीतीश जी बोला तीन डिसमिल जमीन, मगर अभी क्या कितना साल गुजर रहा है अभी धर ना एक भी जो नहीं कोई आदमी आया है नहीं, एक पाँच डिसमिल चाहे तीन डिसमिल कोई भी देने के नहीं आया है। एक घर में से परिवार हम चार पाँच रहते हैं, कोई बच्चा रहता है वो अंदर में तो हम अपने रहते हैं वो ओसरा पर।
अच्छा,
सुतने में रहने में दिक्कत है, बहुत कष्ट में हम हैं।
तो सरकार से आपका अपील है जो हमको रहने के लिए जमीन दिया जाए, मकान दिया जाए, तब जाके। तो इस बार जो वोट होगा तो वोट किसके पक्ष में करेंगे आप? पंद्रह साल से तो देख रहे हैं, पंद्रह साल, पंद्रह साल से नीतीश जी हैं, नीतीश जी के आपके राज्य में काम हुआ नहीं हुआ, तो फिर आप किसके साथ जाएंगे?
हाँ। काम तो भेलै जे जहाँ धरि जे भेलै मकान उकान देबे केलकै है। विरोध वोट में तो अभी तो पुरनके न रहते हो।
जो आपके लिए अच्छा काम किए हैं, जा जो आपके दिल में अच्छा लगते हैं, जो आपको नीतीश जी अच्छा लगते हैं तो आप हम बोलेंगे नीतीश जी को। राजद अच्छा लगता है, लालू जी अच्छा लगता है तो लालू जी। किसमें आपको अच्छा लग रहा है, कौन?
अभी तो हमको नीतीश जी ठीक है।
नीतीश जी के साथ जाएंगे आप, ठीक है।
हाँ हाँ।
आप क्या बोल रहे थे चाची, क्या नाम है आपका? क्या नाम है आपका?
उषा देवी।
आ, उषा देवी जी हमारे साथ जुड़े हो, क्या दिक्कत है आपको, मतलब क्या कुछ बोल रहे थे आप अभी?
हाँ बोलिए हमरा आरके तकलीफ छै रहैके बाल बच्चा कहाँ रहतै? हमे आरके निमहि गेलियै दूगो बाल बच्चा छै तऽ कहाँ रहतै हन?
तो नेताजी जो आते हैं अभी चुनाव के समय में वोट मांगने, तो उनको नहीं बोलते हैं ये सब बात?
अभी कहाँ कुछो बोललियै ने नेता अयतै तभी ने अयबे नहि कैलै तऽ बोलबै किए ने?
आप आप पिछला बार जो आए थे नेताजी से,
अयतै तभी ने बोलबै हन। वो पिछला बार आया है देख करके घर चल गया है।
हाँ, तो क्या बोला था उस समय, क्या वादा करके गया था आपसे?
ओ कहलकै वोट आर पड़तै तभी कोई बात होतै तऽ वोट हमरा देतै तभी अथी घर देतै तभी ने हम वोट देबै।
ठीक है, हाँ बोलिए, आप अपना नाम बताइए।
ललटुन कुमार।
हाँ, क्या दिक्कत है आपको?
दिक्कत यही है कि जो भी सरकार दिया हम लोग वही में खुश है, लेकिन तनिए को दिक्कत दिया है, बाकी सब कुछ विकास ठीक हुआ, लेकिन एक ही दिक्कत है, वो दिक्कत है जो ये माहौल थोड़ा सा ही गली जाइएगा न तब देखिएगा, मतलब खाली रहने का दिक्कत है, बाकी कोई चीज़ की दिक्कत नहीं।
मतलब जगह का, जमीन का सभी आदमी को तकलीफ है यहाँ पे। यहाँ की जनता परेशान है, जो इनके पास रहने के लिए सर इनका डिमांड है जो सरकार से हमको दो दूर पाँच दूर करके भी अगर ज़मीन मिल जाए तो हम उस पर घर बना के अपना जीवन यापन कर सकते हैं। और जो है हो गया। अच्छा, वोट गिराते हैं आप? वोट तो आपको किसको वोट देंगे और क्यों देंगे, ये बताइए।
हाँ, वोट गिराते हैं। हमको जो नेता है वही नेता रहेगा, फालतू कोई नेता हमको दिल में नहीं है।
तो नेता में तो पिछला जो है राजद का विधायक जी चंदन राम जी जीते थे यहाँ से, इस बार आप किसको वोट दीजिएगा, कौन पार्टी को दीजिएगा?
इस बार जो भाजपा में है उसी को देंगे, नहीं बाकी किसी को नहीं देंगे।
तो भाजपा के सपोर्ट में जाएंगे आप। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।